हाई फ्रेंड्स व्रणाम है मांशू पारशार और आज हम समझेंगे solvency ratio के बारे में है ना तो देखिए मैं काफी टाइम से कुछ वीडियो बना रहा हूं इसी पॉर्टिकुलर टॉपिक को लेकर जैसे कि मैंने सबसे फर्स वीडियो बनाया था ratio analysis पर फिर उसके types मतलब liquidity ratio पर फिर current ratio और quick ratio जो की part है liquidity ratio का उनका difference between पर बने वीडियो बनाया और यह fourth वीडियो है इसी particular ratio से related topic का solvency ratio तो यह बाकी जो तीन वीडियो से ना उनका link आपको description और comment column में मिल जाएगा आप देख लीजेगा solvency ratio start करते हैं देखे solvency का मतलब क्या होता है solvency का मतलब यह होता है कि आप की capacity है कि आप loan को बापिस कर सकते है solvency का मतलब यह होता है है ना जैसे for example मैंने या किसी company ने है ना हम solvency ratio जब calculate करते हैं तो हम अपने को लेकर और company को लेकर चल सकते हैं मतलब एक individual और company को का example ले सकते हैं बिलकुल है ना valid है और वो तो अगर मैं solvency की बात करूँ उसके मतलब की बात करूँ उसके meaning की बात करूँ तो solvency का मतलब यह होता है कि हमारी छमता है कि हम loan लेकर उसको बापिस कर सकते हैं अच्छा ठीक है यहां तक बात को बात clear हो गई होगी है ना कि solvency का मतलब यह होता है ठीक है ना अब solvency ratio क्या बताता है हमको long term financial position के बारे में बताता है, है ना, solvency ratio क्या बताता है, long term financial position के बारे में बताता है, ठीक है, यहां तक बात clear हो गई, अब हम meaning पढ़ते हैं, और अच्छे से इसको clear करते हैं, ओके, थोड़ा सा overview मैंने आपको दे दिया, तो solvency means the ability of an enterprises to meets its long term obligations, देखे, जो आप long term loans लेंगे न, है ना, तो जो आप obligations का मतलब होता है, दायित्व, है ना, तो आप जो long term loans लेंगे न, तो solvency क्या बताता है, solvency आपके enterprises की, देखिए enterprises मतलब क्या होता है, आपका business, आपके business की ability बताता है, है ना, आपके business की ability बताता है solvency, कि आप long term obligations, मतलब long term loans ले सकते हैं या नहीं, है ना, आप ये ले सकते हैं, तो उसको pay कर सकते हैं, तो ये pay कर सकते हैं या नहीं, तो ये कौन बता रहा है है हमको solvency बता रहा है ना and the solvency ratio reveal तो देखिए अब solvency का नाम आगे ना solvency ratio का तो solvency ratio जो है वो reveal करता है reveal मतलब उसको exhibit exhibit का मतलब यसे reveal का मतलब उसको प्रदर्शित करना बताना है ना and enterprises ability enterprises की ability उसकी छमता बताना कि वो payment कर सकता है जो loan लेगा वो उसका to meet the long term in depthness है ना यहां तक आपको clear हो गया होगा ठीक है ना वहीं मैं बात करो solvency ratio के के full firm की या sorry formula की तो total assets upon total external liabilities एक बात और clear मैं आपको कर दूँ यदि total assets ज्यादा है फिर से clear कर देता हूं यदि total assets ज्यादा है as comparison to external liabilities के तो क्या होगा the business concern is treated as solvent मतलब हमारा जो business concern है वो solvent कह लाएगा solvent का मतलब क्या हुआ मतलब वो अगर loan लेगा किसी से तो वो repayment loan का कर सकता है यदि उसके assets ज्यादा है है ना और liabilities कम है assets और liabilities के बारे में आप already बता चुका हूं एक बार और clear कर देता हूं assets मतलब होते हैं कि जो convert हो जाए cash में और liabilities मतलब जो convert ना हो cash में उसके लिए आपको cash देना पड़े मतलब आपकी जेब से पैसा जाए और asset मतलब आपकी जेब में पैसा आए ठीक है तो यह था हमारा solvency ratio के बारे में solvency ratio में कुछ ratios भी होती है कुछ अधर इसके अंदर जो आती है जैसे liquidity ratio में current ratio क्यों cash ratio आती थी ना वैसे solvency ratio में कुछ ratios आती है जैसे debt debt equity ratio total assets debt ratio ठीक है proprietary ratio यह हम आंगे discuss करेंगे so thank you so much यह था हमारा solvency ratio को लेकर I hope कि आपको clear हुआ होगा like करें वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो thank you so much